Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, vdeal system limited का जी एक अपकमिंग ipo जो कि आज के दिन ओपन होने जाए, जानेंगे complete answer, business model, financial condition, performance, GMP कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा, अप्लाई करें या फिर अवॉइड, कंप्लीट एनालिसिस आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ipo जो है ट्वेंटी सेवन्थ अगस्त को ओपन हो रही है, आज के दिन ट्वेंटी नाइन अगस्त को क्लोज किया जाएगा। थ्री डे ipo है, 18.08 करोड़ का फिक्स प्राइस इशू ipo है, 16.14 लाख शेयर्स का फ्रेश इशू किया जा रहा है। अलॉटमेंट डेट फाइनलाइज किया गया थर्टी अगस्त का और लिस्टिंग डेट रहा थर्ड सितंबर का। एनएसई एसएमई पे लिस्टेड किया जाएगा। वन हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ पर शेयर की प्राइस बैंड, 1200 शेयर्स की लॉट साइज और Affinity Global Capital Markets lead manager, Black Box Black Fox Financial register market maker और कैमियो कॉर्पोरेट इसके रजिस्ट्रार है। तो ऑफर जो दिया गया क्यूआईबी का ऑफर नहीं दिया गया, एस सी पॉलिसी अदर्स और रिटेल का ऑफर दिया गया जो कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का ऑफर दी गई है। प्रोमोटर होल्ड की बात करें तो mister Dheeraj Kochhar, Mrs Tapaswini Panda, mister Brahmananda Patra और Reveal AI Technologies Private Limited इसके प्रोमोटर है। होल्डिंग की बात करें तो प्री इशू 99.97% का, पोस्ट इशू 66.96% का होल्डिंग देखने को मिल जाएगा। बिजनेस की बात की जाए तो यहाँ दिसंबर 2009 में इनकॉर्पोरेट किया गया था। Integrated electrical and automation solutions provider है ये कंपनी, जो कि कंपनी जो है स्पेशलाइज है smart low voltage panels, smart medium voltage panels और smart variable frequency drive panels, medium voltage और सॉफ्ट स्टार्टर और एनर्जी मैनेजमेंट सिस्टम और स्मार्ट प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर और पैनल्स का जो है सो कंपनी सप्लाई करता है, स्पेशलाइज है इसको सप्लाई करने में। और कंपनी जो है एयर इंसुलेटेड और सैंडविच बस का डक्ट्स जो है बस डक्ट्स का भी जो है ऑफर करती है इसके अलावा। और ये सर्विसेज जो है इसमें गाइज इंक्लूड है in house product design and development, manufacturing system integration, servicing करती है ऑटोमेशन सॉल्यूशंस का और स्मार्ट इलेक्ट्रिकल कंट्रोल पैनल्स का। और ये जो है कॉम्प्लाई है हाई इंटरनेशनल आईईसी के स्टैंडर्ड्स के साथ क्वालिटी और सेफ्टी के लिए। कंपनी जो है आईएसओ सर्टिफाइड किया गया। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में गाइज इंक्लूड है civil sense, internet of things gateway, Reveal Sense node और रेवनेट आई आई ओ टी प्लेटफॉर्म। और कंपनी जो है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भुवनेश्वर उड़ीसा में इसका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। ट्वेंटी अगस्त 2024 के डेटा के अकॉर्डिंग, अभी रिसेंट डेटा के अकॉर्डिंग 65 एम्प्लॉयज पेरोल पर काम कर चुके थे। और फिनेंशियल की बात करेंगे तो 22 में 16.2 करोड़ का रेवेन्यू, 20 लाख 23 लाख का प्रॉफिट, 23 में 20.7 करोड़ का रेवेन्यू, 1.1 करोड़ का प्रॉफिट, 24 में 26 करोड़ का रेवेन्यू, 3 करोड़ का प्रॉफिट। फिनेंशियल अगर देखा जाए तो यहाँ पे गाइस टॉप लाइन में तो अच्छी ग्रोथ हो रहा है, तो चाहे 22 के कंपेयर 23, 24 में बहुत अच्छी ग्रोथ है, लेकिन बॉटम लाइन में बहुत ही सडन बूस्ट देखने को मिला 24 में। यहाँ पे बहुत ही सडन बूस्ट हुआ है गाइस, और इसलिए गाइस एक थोड़ा सा आ, मतलब कि कह सकते हैं बूस्ट होने के कारण गाइस एक डाउट भी क्रिएट कर रही है। वहीं अगर हम इसके कुछ और इसकी पॉइंट की बात करें, vdeal जो है ये ऑपरेट कर रहा है स्पेशलाइज्ड सेगमेंट में, जिसके कारण वल्नरेबल वल्नरेबल टू फ्लक्चुएशन जो है सो बना, बन सकता है अगर ऑटोमेशन का या फिर स्मार्ट इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स के डिमांड में फ्लक्चुएशन होता है तो। और इसके अलावा सिर्फ और सिर्फ 65 एम्प्लॉयज़ के साथ कंपनी ऑपरेशनल एफिशिएंसी भी जो बहुत ज़्यादा रिलायंट है स्मॉल वर्कफोर्स पर, और डिमांड जो इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन सॉल्यूशंस का ये टाइड है ओवरऑल इकोनॉमिक हेल्थ और कैपेक्स साइकिल्स पर, और रैपिड एडवांसमेंट होता है टेक्नोलॉजी में, जिसके कारण कांस्टेंट इनोवेशन इन्वेस्टमेंट्स का रिक्वायरमेंट होता है। इसलिए अगर इसको कॉम्पिटिटिव एज में मेंटेन करने के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। कॉन्सेंट्रेशन है मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशंस का सिर्फ और सिर्फ वन लोकेशन में, जिसके कारण एक्सपोज हो सकता है कंपनी को रिस्क एसोसिएटेड जो कि रीजनल डिसरप्शंस के कारण या फिर रेगुलेटरी चेंजेस के कारण रिस्क एक्सपोज हो सकता है। अगर हम बात करेंगे गाइस जीएमपी का, तो कंपनी का जो जीएमपी ट्रेंड कर रहा है फिफ्टीन रुपीज़ का, जिसके अकॉर्डिंग थर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट का बहुत ही एवरेज लिस्टिंग मिल रहा है। कंपनी उतना अच्छा लिस्टिंग नहीं बल्कि बहुत ही एवरेज लिस्टिंग दे रही है। ऑब्जेक्टिव क्या है तो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट मीट करना चाहती है, इस पर सिक्योर्ड या अनसिक्योर्ड लोन्स है, इसको रीपेमेंट या पेमेंट करना चाहती है, general corporate purpose of offer expense को मीट करना चाहती है। यहाँ पे क्या लोन्स को पे करने के कारण कंपनी जो है, जो इसका फिनांस है, फिनांस कॉस्ट है, इंटरेस्ट है, उसको रिड्यूस करेगा, जिससे प्रॉफिट इंप्रूव करेगी। और ये वन ऑफ द मतलब कि इमर्जिंग निश प्लेयर है integrated electrical and automation solutions में, और ग्लोबल लीडर्स के साथ भी इस सेगमेंट में जो है टाई अप कर चुकी है अब तक, और इसके कारण गाइज एज ओवर अदर्स जो है सो प्रोवाइड कर रही है। और लास्ट थ्री फिस्कल ऑफ फाइनेंशियल जो परफॉर्मेंस है यहाँ पे आगे की ओर बढ़ता हुआ देखने को मिला है, जो मैंने बताया सडन बूस्ट तो, तो हुआ है, लेकिन एक बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। डाउट थोड़ा क्रिएट कर रही है, लेकिन एक बहुत छोटी ipo जो कि मेन बोर्ड में माइग्रेशन लेने में लंबा टाइम ले सकती है, और ये फुल्ली प्राइस रखा गया है गाइस। तो अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए, तो आप कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन लिस्टिंग के लिए गाइस बहुत ही एवरेज लिस्टिंग आप देखना ये कि क्या कंपनी का जीएमपी इंप्रूव होता है या फिर नहीं। अगर जीएमपी इंप्रूव होगा गाइस तो इसमें आप लिस्टिंग बहुत अच्छी दे सकते हैं, लेकिन देखना और अगर नहीं होता है गाइस तो इसमें आ, लिस्टिंग भी जो है एवरेज ही मिल सकता है। लेकिन अब देखना ये कि कैसा परफॉर्म करता है, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें डिसीजन लीजिएगा। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।